मित्रों नमस्कार स्वागत है आपको दर्मसिक्चा में मित्रों आज हम आपको बताने वाले हैं डालचिनी के बारे में डालचिनी इससे आप सभी अबगत होंगे यह मसाले में यूज होता है खासकर गरम मसाले में इससे सब्जियों में स्वाग निखर के आता है तो डालचि पाइदे होते हैं से वह हम एक एक करके जानेंगे दालचीनी से वजन घरता है साथी तोचा पर अगर हम घिसके लगाएं तोचा बेदाग हो जाती है उसमें निखा जाता है दालचीनी में बहुत सारे ऐसे कंपाउन मौजूद हैं जो कि कई तरह के और सिधी गुनों से भरप करता है खाना अच्छी से पचाने के लिए आप दालचीनी का सेवन करें दालचीनी को दूध में पाणर को दूध में मिलाकर पियें इससे क्या होगा आपका वजन घटेगा और साथी जो पाच्छन करिया है वह इंक्रीज हůजाएगीगा खाना अच्य से पचैगा आपको भूख अच्छी लगेगी साथि आपका वजन कंट्रोल में रहेगा तो यह बहुत फाइदा मांद है करके देखें दूसरा ब्लच अब्लद सुगर लेवल को यह कंट्रोल में रखता है बलड के अंदर जो सुगर की मात्रा होती है, उसे कंट्रोल में रखता है, दालचिनी में कुछ ऐसे कंपॉन मुझूद है, जो कि बलड सुगर जैसी गंभीर समस्षा को कंट्रोल में रखता है, दालचिनी डायबटी टाइप 2 के मरीजों के लिए काफी एसा दार है, सबसे बड़ा फाइदा इसका अच्छी निंद के लिए रात में सोने से पहले दालचीनी को के पॉडर को दूद में मिलाके पियें निंद अच्छी आईगी तो जिनको निंद की समस्था है वो भी इसका सेवन कर सकते हैं और इसका लाव उठा सकते हैं उसके बाद में मित्र आपतर पताना चाहूंगा दालचीनी क्या होता है बाल और तवचा के लिए बहुत ही फाइदा मनद है दालचीनी का पॉडर मिलाया हो दूद पीने से बाल मजबूत हो जाते हैं तथा तवचा से जुली हर समस्था का समाधान होता है दालचीनी में क्या होता है antivacterial गुण फरपूल मातरा में होता है जिसे antibiotic भी कहता है वह एक एलवधिक एंटिवाटिक हैं तो इससे बहुत फाइदा मिलता है उसके बाद में भी तरो आपको बताना चाहता हूं डालचीनी क्या करता है हड्डियों को मजबूत करता है डालचीनी को दूद में मिलाके पिएं और थो लंबे समय तक पिएं तो गठिया रोग जो हता है उससे आपको निदान मिलेगा लेकिन इसमें आपको लंबे समय तक भी ना होगा कम से कम 5-6 मेहने तो आप एक रोटीन मिला लें कि दालचीनी का पॉडर दूद में मिलाके पिएं तो आपको फाइदा होगा इसका तो उमीद है मित्रो मेरे इस वीडियो से आपको खुछ जानकारी मिली ह होगी इसी तरह के और भी वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धनिवाद